Hey guys, welcome to Creativity and Cooking Hub. आज हम बनाएंगे Chicken Shawarma, जो कि स्ट्रीट फूड मार्केट और रेस्टोरेंट में काफ़ी फेमस होती है। और आज हम इसे बहुत ही इजी वे में घर पे बनाएंगे। सो चलिए शुरू करते हैं। और इसके लिए मैंने सबसे पहले पाँच सौ ग्राम्स बोनलेस चिकन लिया हुआ है, जिसे छोटे छोटे पीसेस में कट किया है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे टू टेबल स्पून योगर्ट यानी कि दही। आप चाहें तो घर पे बना दही भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हम इसमें ऐड करेंगे one tablespoon garlic paste और वन टेबल स्पून जिंजर paste यानी कि अदरक लहसुन पेस्ट। और अब हम इसमें ऐड करेंगे one tablespoon white vinegar. अब हम ऐड करेंगे डार्क सोया सॉस। और अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून सॉल्ट, या आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं। One four teaspoon red chilli powder, half teaspoon garam masala powder, half teaspoon jeera powder and one fourth teaspoon black pepper यानी कि काली मिर्च का पाउडर। और अब मैंने इसमें एक पिंच रेड फूड कलर भी ऐड किया है, इससे चिकन में बहुत ही अच्छा कलर आ जाएगा। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। और अब हम सारे मसाले को चिकन में अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरह से। और आप चाहें तो इसे ओवरनाइट मैरिनेट होने के लिए रख सकते हैं, लेकिन मेरे पास टाइम कम था इसलिए मैंने इसे सिर्फ हाफ एन आवर के लिए ही मैरिनेट किया है। तो चलिए, जब तक चिकन मैरिनेट होता है तब तक हम अपने शॉर्मा ब्रेड का डो रेडी करते हैं। उसके लिए मैंने लिया है टू कप मैदा यानी कि refined flour, half teaspoon salt add किया है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून बेकिंग पाउडर। और अब हम इसमें one four teaspoon baking soda, जिसे हम खाने वाला सोडा या मीठा सोडा भी बोलते हैं। हम सभी ड्राई इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें। और अब हम इसमें ऐड करेंगे थ्री फोर्थ कप के अराउंड योगर्ट यानी कि दही। ये वही दही है जो मैंने अभी चिकन में मैरिनेट करने के लिए यूज़ किया था। और इसकी क्वांटिटी थ्री फोर्थ कप है यानी कि हाफ कप से ज़्यादा। और अब हम इस दही के साथ इस डो को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके वाटर ऐड करेंगे और इसे एक सॉफ्ट डो की तरह नीड कर लेंगे। और जब हमारा डो एक शेप होल्ड कर लेगा तो उसमें हम two tablespoon refined oil add करेंगे। और अब हम इसे ऑयल के साथ भी अच्छे से इसे नीड कर लेंगे। और गाइस, हमें इसे अच्छे से नीड करना है। ये डो जितना सॉफ्ट बनेगा हमारी शॉर्मा ब्रेड उतनी ही अच्छी और सॉफ्ट बनेगी। आप देख सकते हैं कि डो एकदम स्मूथ हो चुका है, एकदम सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसे हाफ एन आवर के लिए रेस्ट होने के लिए देंगे। तो जब तक हमारा डो रेस्ट करेगा हम अपने चिकन को कुक कर लेंगे जल्दी से। और इसके लिए हम एक पैन लेंगे और उसमें two tablespoon oil add करेंगे। जब ऑयल हॉट हो जाएगा तो उसमें हम अपना मैरिनेटेड चिकन ऐड कर देंगे।
और अब हम इस चिकन को टू से थ्री मिनट के लिए हाई फ्लेम पर इस तरह से स्टर करेंगे। और अब हम इसे लिड लगा देंगे और इसे टेन मिनट्स तक कुक होने के लिए रख देंगे। और टेन मिनट्स के बाद हम चेक करेंगे। आप देख सकते हैं कि चिकन का वाटर एकदम रिड्यूस हो चुका है और चिकन हमारा अच्छे से कुक हो चुका है। और अब हम चार से पाँच मिनट के लिए चिकन को हाई फ्लेम पर इसे कुक करेंगे और इसके एक्सेस वाटर कंटेंट को हम रिड्यूस कर लेंगे। और अब आप देख सकते हैं कि चिकन ऑलमोस्ट कुक हो चुका है। और अब हम चिकन को एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। अब हम अपना डो चेक करेंगे और इसे हम टू मिनट्स के लिए अच्छे से नीट करेंगे। आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट हो गया है। और अब हम इसे एक फ्लैट सरफेस पे इस तरह से रोल आउट करेंगे और इसे एक नाइफ़ की हेल्प से हम इसे इक्वल पार्ट्स में इस तरह से कट कर लेंगे। अब हम इसमें से एक राउंडर लेंगे और इसमें हम थोड़ा सा ड्राई फ्लावर डस्ट करेंगे। और अब हम इसे एक रोटी की तरह बेलन की हेल्प से इस तरह से रोल आउट कर लेंगे। और आप चाहें तो इसकी साइज़ अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, लेकिन जनरली इसकी साइज़ एक रोटी से बड़ी होती है। आप देख सकते हैं कि मैंने इसे चारों तरफ से इस तरह से इसे इवनली रोल आउट कर लिया है। और अब हम प्रीहीटेड तवा पे ऑयल ड्रिजल करेंगे और इसमें शॉर्मा ब्रेड हम इस तरह से इसको फ्राई करेंगे। और अब हम इसे एक फोर्क की हेल्प से इसे प्रिक कर लेंगे ताकि इसमें बबल्स ना बने। और अब हम इसे फ्लिप कर लेंगे और दूसरी साइड से भी इस तरह से सेक लेंगे। और हम इसमें ऑयल अप्लाई करेंगे थोड़ा थोड़ा करके। तो गाइज़, अगर आपके पास टाइम कम है तो मार्केट में पफ पराठा शीट्स भी इजीली अवेलेबल होती है, जिसे आप चिकन शॉर्मा ब्रेड के प्लेस पे यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज़, आप देख सकते हैं हमारी शॉर्मा ब्रेड में एक नाइस गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है और हमारा शॉर्मा ब्रेड ऑलमोस्ट रेडी है। गाइस, मैंने यहाँ अनियंस को राउंड स्लाइस में कट किया है और मायोनीज़ लेंगे, टोमेटो केचप लेंगे और चिकन हम अपना रेडी कर लेंगे। और सबसे पहले हम शॉर्मा ब्रेड पे चिकन रखेंगे इस तरह से। इसको हम ज़्यादा चिकन के पीसेस रखेंगे इसमें। और अब हम इसके ऊपर से अनियंस को इस तरह से रख देंगे। आप चाहें तो इस पर कटी हुई गाजर और शिमला मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ चिकन के साथ और कोई वेजेस नहीं यूज़ किया है। और अब हम इसमें ऊपर से खूब सारा मायोनीज़ ऐड करेंगे और अब हम इसमें ऊपर से टोमेटो केचप भी ऐड करेंगे, इस तरह से ड्रिज़ल कर लेंगे। और आप चाहें तो ग्रीन चटनी भी यूज़ कर सकते हैं, ये आपके ऊपर है। और अब हम इसे रोल की तरह इस तरह से शेप देंगे और एक टूथपिक के हेल्प से हम इसे इस तरह से फिक्स कर लेंगे। तो गाइज़, आप देख सकते हैं हमारा चिकन शॉर्मा रेडी है। ये कितनी ईज़िली घर पे बन के रेडी हो गया है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। आप इसे एक बार प्लीज़ ज़रूर ट्राई करिए।
तो गाइस, इस रेसिपी की full ingredients list and all suggestion, tips and tricks मैंने अपनी ब्लॉगिंग वेबसाइट पे पोस्ट किया है, जिसका लिंक मैं जल्दी कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दूंगी। तो गाइज़, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस साथ ही में इस बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो guys, I'll be back with a new video soon. Till then, stay safe, stay happy and thanks for watching.